नमस्कार बोलते तारे आप देख रहे हैं आपके साथ मैहूस सोनाली ठाकूर राश्टिपल के जरीया आप अपने आने वाले भविश्य के बारे में जान सकते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि विभायता स्त्री को संतोशी मा का व्रत कैसे करना चाहिए दरसल मा संतोशी प्रेम, संतोश, शमा, खुशी और आशा का प्रतीख है उनके नाम, अर्थ, अनुस्वार संतोशी मा को सभी इच्छाओं के पूरा करने के संतोश प्रदान करने वाली देवी के रूप में माना जाता है संतोशी माता विग्न हर्ता श्री गनेश ज्री की बेटी है जो सभी दुख, परेशानी और भक्तों के दुर्भाग्य को दूर करती है माता की पूजा अर्चना जादातर उत्री भारत की महिला द्वारा अधिक की जाती है ऐसा माना जाता है कि विभाईत स्त्री लगातार सोलर शुकरवार तक मा का उपुवाश अप्रातना करने से उनके परिवार में श्वांती और समड़ी दियाती है संतोशी मा एक व्यक्ति के परिवारिक मुल्यों को संजोने और साथी एक संकल्प के साथ संकट से बाहर आने के लिए प्लेडित करती है इस दिन सुर्योदेल से पहले उठकर स्नान आदी से निविर्थ होकर घर में गंगा जल का छड़काव करे और शुधी करे घर की पुर्वोत्तर देशा में अनंत स्तान पर मा संतोशी की मूर्ती या तस्वीक की स्थापना करे पूजा समागरी एक बड़े पात्र में शुधी जल से भड़े पानी से भरे पात्र में गुर और चने से भरा एक और बरतन रखे माता की वीडी विधान से पूजार्ज ना करे इसके बाद संतोशी माता की कथा सुने फिर आर्ती करे और सभी को गुर और चने का प्रसाथ जरूर दे अंत में घर में पानी से भरे पातर से जल को छिड़के और बचावा जल तुलसी या किसी अन्य पौधे में डाल दे ऐसा करने से मा जल से जल्द खुश होगी और आपको जल से जल्द लाव मिलेगा अब चलिए राशिफल के तरफ रुक करते हैं और शुरुआत मेश राशी से करते हैं मन असहज रहेगा और कुछ बुरे विचार मन में आएंगे ऐसे में मन को शांत करने के लिए कम से कम आदा घंटा ध्यान लगाने का प्रियास करेंगे तो बहुत सहता मिलेगी अब मेश राशी वाले जात्कों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर साथ हैं लखी कलर आपका असमानी है और आप बात करते हैं लखी नंबर अकलर के बाद ब्रिश राशी की 24 फरवरी का दिन आपके लिए भागिश्वाली रहेगा कॉलेज में हैं तो आपके अध्यापक आपसे प्रस्न होंगे और परिक्षा में भी सफलता मिलेगी आर्थिक स्थिती बहतर होगी और रिष्टे भी मजबूत होंगे अब बिष्ट राशी वाले जात्कों का लखी नमबर कलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर 4 है लखी कलर आपका संत्री है और आप बात करेंगे मिथुन राशी की अपने काम में स्थिर्टा लाने का प्रियास रहेगा और बहुत हद तक इसमें सफल भी होंगे कुछ लोगों के साथ आपकी द्वेश सामने आ सकती है मिथुन राशी वाले जात्कों का लखी नमबर 2 है लखी कलर आपका हरा है और अब बात करते हैं मिथुन के बाद कर्ग राशी की व्यक्तित्व में सुधार आएगा और परिवार में जिम्यदारियों को समझेंगे अपने पिता के साथ किसी बात को लेकर विचार विमर्ष संभव है कर्ग राशी वाले जात्कों का लखी नमबर आपका लखी नमबर 6 है लखी कलर आपका श्वेत है कर के बाद बात करेंगे सिंग राशी की नए शत्रू बन सकते हैं किर्शी के छेतर में सफलता मिलेगी व्यापार में घाटा तो होगा लेकिन वेयस थाई होगा मन किसी बात को लेकर बेचैन रहेगा अब राशी फल के बाद लखी नमबर आ कलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर 9 है लखी कलर आपका सलेटी है लखी नमबर आ कलर के बाद बात करेंगे करन्या राशी की आवश्रक्ता से आधी किसी चीज के बारे में सोचना आपके लिए तानाव की स्थिती उत्पन कर सकता है ऐसे में किसी अपने के साथ उस बात को साज़ा करेंगे तो बहतर रहेगा करन्या राशी वाले जातकों का लखी नमबर साथ है लखी कलर आपका केस्वी है लखी नमबर के बाद बात करेंगे तो राशी की अपने प्रेमिका से अच्छे संबंद स्थापिस करने की कोशिश करेंगे घर वालों को किसी बात से समस्या हो सकती है बच्चों को लेकर आशानवित रहेंगे तोला राश्णी पाले जादकों का लख़ी नमबर अकलर जान लेते हैं आपका लख़ी नमबर-पांच यह लखी कलर आपका नीला है और आप बात करेंगे विशचक राश्री की नौकरी रह आसान होगी और सभी आपके काम से खुश दिखाई देंगे गर में किसी के साथ मदभेद उभर कर सामने आएगा लेकिन समझदारी से वे सुलज भी जाएगा विर्शक राशी वाले जात्कों का लखी नमबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर 6 है लखी कलर आपका पिल्दा है और आप बात करेंगे धनू राशी की 24 फरवरी के दिन मंगल थोड़ा भारी रहेगा जिस कारण छोटी मोटी परेश्वानी से सामना हो सकता है ऐसे में हनुमान मंदिर हो कर आए धरूर राशी वाले जात्कों का लखी नमबर अकलर जान लेते हैं किसी योजना पर कुछ दिनों से काम कर रहे हैं तो उसमें सफलता मिलेगी जिससे मन खुश होगा परोस में किसी का व्यभार पसंद आएगा मकर राशी वाले जात्कों का लखी नमबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर एक है लखी कलर आपका भूरा है और अब बात करेंगे कुमराशी की किसी ज़ानकार पर आपका आकर सुना सकता है लेकिन आप उससे कह नहीं पाएंगे ऐसे में उत्तेजित होने से बचे और उन्हें पूरा समय दे कुमराशी वाले जात्कों का लखी नमबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर आठ है लखी कलर आपका गरे है और आप बात करेंगे अंतिम राशी मीन की 24 फरवरी का दिन आपको अपने जीवन साथी से कुछ चुनोतियों का सामना करना पड़ेगा जो आपको परिशान करेगा रिष्टो को संभालने के चकर में आप कुछ गलती कर तकते हैं मीन राशी वाले जात्कों का लखी नमबर छे है लखी कलर आपका महरून है बोलते तारे में फिलहाल इतना ही नमस्कार